<clears throat> Ketu बारह जातक को अलौकिक शक्तियां देता है, किस चीज में? भूत संबंधी विषयों को शामिल करने के लिए, यानी कि पास्ट, ठीक है, भूतपूर्व, पास्ट को बोलते हैं भूत, और ब्लैक मैजिक जैसी शक्तियां भी प्रदान करता है। भूत मतलब घोस्ट वाली भी। तो जातक को ये शक्तियां प्रदान होती है। ketu बारह अगर शुभ है तो जातक को ये बाय डिफॉल्ट ब्लेसिंग्स है। उपचार के माध्यम से बहुत शक्तिशाली होता है। अध्यात्म तांत्रिक की क्षमता बहुत स्ट्रांग होती है। ketu एक तो इटसेल्फ मोक्ष का कारक है, बारहवां घर मोक्ष का है। आंतरिक कनेक्ट बहुत स्ट्रांग होता है ketu बारह का। अगर ketu बारह किसी का आंतरिक कनेक्ट नहीं कर रहा तो उसका सबसे पहले तो उसको ये बता दो कि भैया मेडिटेशन कर लो, आपका ketu काम ठीक से नहीं कर रहा, आपको तकलीफ है। तुम ketu वाला आंतरिक मतलब अंदरूनी,
आंतरिक मतलब क्या सर? भी आप अं- अंदरूनी?
इंटरनल, इंटरनल, इंटरनल सिस्टम, आपका इंटरनल, आपको इंटरनल ब्लेसिंग्स है, आपका इंटरनल कनेक्ट बहुत जल्दी होता है उसे, ठीक।
हाँ हाँ, अच्छा।
सर भूत का क्या बता रहे थे?
भूत मतलब घोस्ट, भूत मतलब भूतपूर्व, दोनों चीज बता था।
हाँ, क्या उस
भूतपूर्व ज्ञान, पास्ट लाइफ कनेक्टिविटी, कनेक्टिविटी भूतपूर्व होता है ना, भूतपूर्व पास्ट को बोलते हैं ना,
हाँ। अच्छा, पास्ट लाइफ कनेक्टेड, okay. हाँ। हम्म।
और भूत मतलब गोस्ट, तांत्रिक में आ जाता है सारी चीजें। अगर ketu अशुभ है, नकारात्मक है, तो जातक कमजोर होगा, फालतू की यात्राएं करनी पड़ेंगी, कानूनी दापेच जटिलताओं में फंस जाता है, अदालती मामलों में फंस जाता है, कारावास का सामना करना पड़ता है, क्योंकि बारहवां के कारावास भी है, कि आइसोलेशन है, ketu आइसोलेशन है और बारहवां कारावास है। ketu अगर अशुभ होता है जातक को अपने से, अपने से ही बैर कर देता है, मतलब खुद का ही उसको अच्छा नहीं लगता, खुद ही उसको अपने आप से तकलीफ होनी शुरू हो जाती है। ketu बारह उच्च का भी आएगा, जातक अगर शुभ है तो जातक को धनवान बनाता है और अच्छे कामों में खर्च करवाता है, जैसे दान दक्षिणा, समाज के लिए कार्य, ठीक है, इन सब तरीकों से अच्छा करता है। राहु बुध अगर छह में बैठे हैं, ठीक, राहु बुध अगर छह में बैठे हैं तो ऐसे में बोला गया जातक को लाभ होगा, क्योंकि राहु भी छटेगा और बुध भी छटेगा, तो ऐसे में जातक को लाभ होगा और विरासत में दौलत प्रदान होगी, आराम मिलेगा। ketu बा-, बारह अगर अशुभ है तो निसंतान होने की संभावना बढ़ेगी, जमीन में दिक्कत आ सकती है, खुद की संतान से दिक्कत आ सकती है। कुत्ते का मरना ketu की अशुभ निशानी। दूसरे भाव में चंद्रमा हो, शुक्र हो, मंगल हो, ketu अशुभ फल देता है। अगर ketu बारह, चंद्रमा दो, शुक्र दो, मंगल दो, ketu अशुभ। शुभ ऐश्वर्याम, विरासत, विदेश योग, संतान, नर संतान, ठीक, ये शुभ। तरक्की, बुढ़ापे में भी विदेश की सैर, ये सब चीजें शुभ। कुत्ते का मरना अशुभ। अगर ऐसे में बोला गया है कि कुत्ते का अगर मर जाता है तो तैंतालीस दिन के अंदर अंदर नया कुत्ता लेके आए, और नया कुत्ता नहीं ला सकते तो के-, कुत्ते का स्टैचू जरूर रखें, कुत्ते का स्टैचू ला के रखें। अगर मंगल अशुभ है, मंगल नीच है, मंगल पीड़ित है, तो ऐसे में ketu के भी फलों में कमी आ जाती है। ketu अशुभ, मकान बदलने पड़ते हैं, ताया, मामा, भाई की मदद अगर नहीं मिल रही है, ketu अशुभ की या ketu कमजोर की निशानी है। जैसे जैसे संतान बड़ी होगी, तरक्की होगी, ketu शुभ। नर संतान अधिक है, ketu शुभ। कुत्तों से डरना या कुत्ते का पालना या कुत्ते का फीड नहीं करना ketu अशुभ की निशानी है। वात रोग, गुप्त शत्रु, ketu अशुभ। बेऔलाद, औलाद की संपत्ति में कमी, ketu अशुभ। दांत खाद खुजली, चर्म रोग, ketu अशुभ, ये ketu अशुभ की निशानी है। ketu वाले को बोला जाता है कि अपने गले में सोना पहने। बुध का उपाय मैं बार बार बोल रहा था, जिस ग्रह में जो है उस ग्रह का, उस जगह का, उस जमीन का मालिक ketu बारह, जमीन बृहस्पति, सोना, सोने का पहनना गले में, क्योंकि गले से ketu चालू होता है, राहु खत्म होता है, ketu चालू होता है गले पे।
और यहाँ पे बृहस्पति का कनेक्ट ketu बारह के लिए अच्छा है। काला कुत्ता, भगवान श्री गणेश की पूजा। बीबी को खुश करने के लिए साले का ख्याल रखें। ketu बारह भी सही, बीबी भी सही। अनुपम जी अपना लेना ये। एक काम क्या बोलते हैं, एक क्या है वो कहानी, क्या है, क्या है वो,
एक तीर दो निशाने।
एक तीर से दो निशान।
एक तीन से दो निशाने।
निशान।
वो ये सोचे कि ऐसा इनको क्या बदलाव आया है और अनुपम जी में क्या बदलाव आ गया, उन्हें नहीं पता होगा ketu बारह सही हो रहा है, है ना। ग्यारह कुत्ते के स्टैचू मिट्टी के बनवा कर घर में रखे हैं और एक एक स्टैचू को घर से बाहर ले आके जल प्रवाहित करें ग्यारह दिन तक, डाइल्यूट हो जाएगा पानी में अपने आप। काला सफेद कुत्ता पालें। ketu बारह वाले को बोला जाता है ऐसा कभी कोई मकान ना ले जिसकी अपनी संतान ना हो। काला काना निसंतान से यारी दोस्ती ketu बारह के लिए नुकसानदेह रहती है। मिट्टी के बर्तन में गुड़ को भर के जमीन में दबाएं। ketu बारह। ओम स्त्रांग स्त्रींग स्त्रोंग सा केतवे नमः, ये इसका मंत्र है, बीज मंत्र। ठीक। ketu बारह अगर अच्छा है जिस व्यक्ति का, उस व्यक्ति को साधना में बहुत मदद मिलती है। उस व्यक्ति का बाय डिफॉल्ट झुकाव जो होता है वो occult साइंस की तरफ होता है। ऐसा व्यक्ति दिल से कुछ बोल देता है ना, वो हो जाता है। ketu बारह और बृहस्पति अच्छा है कुंडली के अंदर, बहुत अच्छा योग बनता है अगर बृहस्पति अच्छा, क्योंकि बृहस्पति की जमीन पे ketu बैठा है उचका। अगर बृहस्पति बढ़िया है तो बृहस्पति के गुण ketu को प्राप्त होते हैं, और ketu को बृहस्पति के अच्छे गुण मिलते हैं तो ketu की पावर बढ़ जाती है। और बृहस्पति अपने आप में पूजा पाठ नृत्य कर्म कांड का कारक है। ketu वाले व्यक्ति को उसको शक्ति प्रदान होती है बाय डिफॉल्ट। मेडिटेशन अगर करना शुरू कर दे तो उसको योग बहुत जल्दी हासिल होता है। अगर ketu अशुभ है, जातक को चोट देगा, चोट पीट देगा, टकराव देगा। अगर ketu मंगल से कनेक्ट हो रहा है, ketu अगर मंगल से या शनि से कनेक्ट हो रहा है और छह आठ बारह में कनेक्ट हो रहा है, इंसान को चोट पीट जरूर लगती है।
क्योंकि ketu जो एकदम अचानक है, सडन, ऑल ऑफ सडन, टक्कर तो ऐसी लगती है ना, ऑल ऑफ सडन, टक्कर का कोई रूल तो बनता नहीं है, सडन लगती है। मंगल शनि तोड़ा फोड़ी कर देगा। शनि तोड़ा फोड़ी एकदम दिखाता नहीं है, लेकिन शनि पैरों में तकलीफ दे देता है। ketu 12 हो या ketu 6 8 12 हो तब भी शनि अगर साथ कनेक्ट करेगा तो। ये ketu की कुछ पहचान थी। अनुपम जी आप ही ने बोला ketu 12, बाकी तो कोई बोला ही नहीं। आवाज नहीं आ रही।
मैं बोल रहा हूँ ठीक है, अब कुछ कुछ तो मिलता है। जैसे ये वाला जो पोर्शन है कि मेडिटेशन, मेडिटेशन मेरा बिल्कुल नॉर्मली मैं मेडिटेट कर पाता हूँ अब बहुत पहले से, मतलब विदाउट एनी गाइडेंस वगैरह। मैंने जब पहले एक दो बार सुना है और ऐसे ही मैंने देखा, अ, जो मेडिटेशन है वो मेरा जैसे एकदम इनबिल्ट था मेरे अंदर, ऐसा मुझे लगा। और बहुत लोगों को मैंने जब देखा था वो लोग मेडिटेट नहीं कर पाते हैं, तो मुझे ये लगा था कि मैं सही कर रहा हूँ कि नहीं, तो फिर मुझे ये उम, थोड़ा लगने लगा कि ठीक है चल मैं सही ही कर रहा हूँ। नेचुरली एक एबिलिटी, नेचुरल एबिलिटी ही था मेरा बहुत पहले से।
तो ketu 12 के पॉजिटिव परिणाम है ये, राइट। तो ketu 12 अच्छा है, आपकी अंतरात्मा बड़ी स्ट्रांग होती है ketu 12 की,
ये ये भी सही है बिल्कुल।
और अंतरात्मा जवाब दे देती है पहले, यू आर गोइंग राइट और रॉन्ग, और सामने वाले का क्या होगा अंतरात्मा बता देती है।
हम्म।
ketu 12 को एक बात और बताता हूं मैं आपको, ये lal kitab में तो मैंने पढ़ी नहीं, वैसे मैं एक बात बताता हूँ अपने एक्सपीरियंस से। ketu 12 वाले को ना चीजें हजम करनी आनी चाहिए।
हजम करनी मतलब?
उसके अंदर में बहुत सारी चीजें आती हैं, जैसे आकाशवाणी होती है, वैसे उसको बहुत सारी चीजों का बोध हो जाता है, ज्ञान हो जाता है, उसे हजम करना चाहिए।
अच्छा, तो मैं कुछ बताऊं सर, इस अभी थोड़े दिन पहले क्या हुआ था, थोड़े दिन पहले नहीं, मतलब मैंने अ, मेरी नानी जब मरी थी और मेरे नाना जी जब मरे थे, तो बिल्कुल दोनों ने ही आके मेरे पास मैसेज छोड़ा है। और नानी का तो बिल्कुल ये सपना नहीं था, इट वाज नॉट ड्रीम, लेकिन मैं कंफ्यूजन में हूँ मैं, लेकिन हंड्रेड परसेंट गारंटी से आपको बोल नहीं सकता ये क्या था। लेकिन नानी मेरे पास मान लीजिए कम से कम नहीं तो चार से पांच बार आई थी, और नाना जी एक बार आए, और नाना जी अब अ, और नहीं आएंगे। और नाना जी जिस दिन अ, आए थे, मतलब अ, ख्वाब में, ख्वाब में जब आए थे सर, मैं आपको बता रहा हूँ, मुझे तो लगा कि वो ख्वाब नहीं था। He was trying to tell me something. ये एकदम अ, जो जिसको बोलते हैं ना कि स्ट्रांग फीलिंग, वो
ketu बारह,
ketu बारह जुपिटर चार में उच्च का है, जुपिटर ketu का है, तो ये।
ketu जुपिटर तो बेनिफिट मिला आपको। अभी मैंने बोला था दो मिनट पहले, अगर किसी व्यक्ति का जुपिटर स्ट्रांग है, ketu वाला व्यक्ति वो ब्लेस्ड है, इज ए ब्लेस्ड पर्सनालिटी। और एक और चीज देखना, ketu बारह जुपिटर चार उच्च का ट्राइन बनाता है, वो शक्ति भी ketu को मिली। ketu से पांचवा जुपिटर और जुपिटर से नौवा ketu. जुपिटर से जो नौ होता है ना, वो धर्म होता है। जी जी प्रवीण जी आप भी बोले।
सर मेरा है सर ये।
हाँ, तो आपका ketu कहाँ है?
नाइन्थ में सर और गुरु लगन में सर।
हाँ, तो गुरु से ketu नौ हो गया, धर्म है,
हाँ वो पाँच।
धर्म दर्शाता है ये इंसान को बहुत स्ट्रांग धार्मिक बनाता है, नैतिकतावादी बनाता है, नैतिकतावादी बनाता है।
बिल्कुल सही है सर।
अनैतिक कार्य में वो इंसान लिप्त नहीं हो पाता। एक बार को डामाडोल भी नहीं होता और कुछ परिस्थिति ऐसी बन भी जाए तो ट्रैक पे आ जाता जल्दी,
जी जी।
उसकी अंतरात्मा अलाउ नहीं करती उसे। ठीक, तो उच्च उच्च की कनेक्टिविटी है ये, दैट्स हाउ द ketu. चलो बारह के बारह हमारे प्लेनेट, बारह के नौ के नौ प्लेनेट, बारह के बारह भाव हमारे क्लोज।